अब यदि आप प्रकृति द्वारा बनाए गए या कुदरत द्वारा बनाए गए किसी भी नेचुरल फूड प्रोडक्ट पर नज़र डालेंगे तो आप पाएंगे कि लगभग हर उस नेचुरल फूड प्रोडक्ट में, ओरिजिनल फूड प्रोडक्ट में जिसमें कुछ इनहेरेंट शुगर होती है, नेचुरल शुगर होती है, वहीं पर कुछ ना कुछ फाइबर भी मौजूद होता है। यदि आप हनी या शहद जैसे इक्का दुक्का फूड प्रोडक्ट्स को एक तरफ छोड़ दें तो आप पाएंगे कि हर नेचुरल फूड प्रोडक्ट में जहां कुछ नेचुरल शुगर होती है, वहीं उसके साथ ही साथ कुछ मात्रा में Dietary fiber भी मौजूद होता है। आप कोई भी नेचुरल फूड प्रोडक्ट ले लीजिए, चाहे वो तरबूज हो या खरबूज या पाइनएप्पल या एप्पल, यदि उसमें कुछ मिठास है तो उसके साथ ही साथ कुछ ना कुछ फाइबर ज़रूर मौजूद होगा, कम या ज़्यादा। और इसी फाइबर की मौजूदगी की वजह से उस फूड प्रोडक्ट को खाने पर उस फूड प्रोडक्ट में या उस फ्रूट में जो मौजूद शुगर का आपके डाइजेस्टिव सिस्टम में एब्जॉर्प्शन होगा वो जल्दी नहीं होगा। एब्जॉर्प्शन होगा ज़रूर, लेकिन उसमें काफ़ी वक्त लगेगा, वो धीरे धीरे होगा और उसकी वजह से आपके आपके blood glucose लेवल में जो उछाल आएगा वो भी धीरे धीरे ही आएगा और उसका मैग्नीट्यूड भी काफ़ी बैलेंस्ड होगा, कम होगा। दूसरे शब्दों में blood glucose स्पाइक्स उतनी शार्प या वर्टिकल नहीं होंगी जो कि फाइबर की एब्सेंस में होती। और जैसा कि आप समझ सकते हैं कि ये चमत्कार सिर्फ डायबिटीज़ के मरीजों के लिए ही फायदेमंद नहीं होता, बल्कि उन व्यक्तियों को भी सपोर्ट करता है जिन्हें डायबिटीज़ या प्री डायबिटीज़ नहीं है या जेस्टेशनल डायबिटीज़ की शिकायत नहीं है, जैसे कि एक केस में कहा जा सकता हूं। लेकिन इसके अलावा Dietary fiber बेसिकली एक कार्बोहाइड्रेट होता है जिसे डाइजेस्ट करने की, जिसे पचाने की ताकत हम इंसानों के डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में नहीं होती और इसी के चलते अधिकतर फाइबर आपके पेट से गुजरते हुए आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन या छोटी आंत से गुजरते आपकी बड़ी आंत या कोलोन तक जा पहुंचता है और तब वहां पर वो गट माइक्रोबायोटा के लिए भोजन बन जाता है। वो गट माइक्रोबायोटा उसे खाकर उसे शॉर्ट चेन फैटी एसिड्स में कन्वर्ट कर देते हैं, जिन्हें पोस्टबायोटिक्स भी कहा जाता है, और इनका फायदा फिर हमारी सेहत को एक अलग अलग लेवल्स पर मिलता है। और क्योंकि ये फाइबर धीरे धीरे डाइजेस्ट होता है तो ये अधिक समय तक हमारे डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में बना रहता है और और उसकी वजह से हमें कोई भी भोजन खाने के बाद संतृप्ति की फीलिंग होती है, संतुष्टि का एहसास होता है, सेशाइटी महसूस होती है और उसके चलते फिर हमें बार बार कुछ और भोजन, स्पेशली कोई और स्नैक्स खाने की इच्छा नहीं होती। फूड क्रेविंग्स हमारे दिमाग में उनके ख्याल नहीं आते और उसके चलते नेचुरली हम एक्स्ट्रा कैलोरी इनटेक से बच जाते हैं बच जाते हैं और यही बात आगे चलकर हमें ओबेसिटी या एक्सेस वेट गेन या Belly-fat से बचा पाती है। अब ये तो हुई नॉर्मल फूड्स की बात, लेकिन जब हमारे commercial food manufacturers, commercial food products बेचने वाली बड़ी बड़ी कंपनियां उस नेचुरल फूड प्रोडक्ट को लेकर के उसमें से कोई अन्य फूड प्रोडक्ट बनाते हैं तो उसमें से फाइबर निकाल देते हैं, उसकी टेस्ट बढ़ाने के लिए, उसकी पैलेटिबिलिटी बढ़ाने के लिए और उसमें उसका माउथ फील इंप्रूव करने के लिए उसमें से फाइबर को एक्सट्रैक्ट कर देते हैं। और ऐसा करने से उस इंजीनियर्ड फूड प्रोडक्ट में शुगर का कंसंट्रेशन पहले के नेचुरल फूड प्रोडक्ट के मुकाबले अब कहीं ज़्यादा बढ़ जाता है। इसके अलावा कई फूड मैन्युफैक्चरर्स उसके ऊपर से और एक्स्ट्रा शुगर भी, जिसे एडेड शुगर कहा जाता है, वो भी ऐड करते हैं। और जब आप उस रिफाइंड फूड प्रोडक्ट को खाते हैं तो उसको खाने पर आपका ब्लड शुगर बहुत बड़े जंप से फेस करता है। फॉर एग्जाम्पल, टमाटर में भी इनहेरेंट शुगर होती है, टमाटर में भी फ्रक्टोज होता है, लेकिन उसी के साथ फाइबर भी मौजूद होता है वहां पर। लेकिन जब फूड मैन्युफैक्चरर्स इसी टमाटर को लेकर इसकी टोमेटो केचप बनाते हैं तो उसमें से फाइबर निकाल देते हैं और उसके बदले में एक्स्ट्रा शुगर या कई केसेस में हाई फ्रक्टोज कॉर्न सिरप भर देते हैं। और इसीलिए यदि कोई व्यक्ति टमाटर खाता है, फ्रेश टोमेटोज खाता है या टमाटर को पाँच सात मिनट कुक करके किसी करी या किसी सब्जी में इस्तेमाल करके खाता है तो उस व्यक्ति को टमाटर खाने के न्यूट्रिशनल बेनिफिट्स प्राप्त होते हैं। लेकिन इसकी दूसरी तरफ यदि वही व्यक्ति इस तरह की इंडस्ट्रियली प्रोड्यूस्ड टोमेटो केचप खाता है तो उसमें मौजूद एक्स्ट्रा शुगर या extra high fructose corn syrup उस व्यक्ति का वजन बड़ी आसानी से बढ़ा सकता है, उसके लीवर को भी डिटॉक्सिफाई कर सकता है, डिनोवो लाइपोजेनेसिस की प्रोसेस शुरू कर सकता है और पूरे शरीर में आगे चलकर inflammation को भी बढ़ावा दे सकता है। इसी तरह का एक और उदाहरण है पाइनएप्पल। यदि यदि अनानास या पाइनएप्पल में एक तरफ कुछ मिठास होती है तो उसके साथ ही साथ काफ़ी मात्रा में Dietary fiber भी मौजूद होता है। और इसीलिए जब हम पाइनएप्पल खाते हैं, अनानास खाते हैं, उसका एक दो स्लाइस खाते हैं, तो उस फाइबर की मौजूदगी की वजह से हमारे blood glucose में बहुत बड़ा जंप नहीं आता। जंप जरूर आता है लेकिन म्यूटेड होता है। ऑन द अदर हैंड, जब कमर्शियल फूड मैन्युफैक्चरर्स उसी पाइनएप्पल को लेकर उसका पाइनएप्पल जूस बना डालते हैं तो नेचुरली उसमें से पूरा फाइबर निकालकर एक तरफ फेंक देते हैं और कई बार उसमें एक्स्ट्रा शुगर भी मिला देते हैं उसे ज़्यादा मिठास देने के लिए। और और इसीलिए जब कोई व्यक्ति उस तरह का कमर्शियली प्रोड्यूस्ड पाइनएप्पल जूस पीता है जो अक्सर टेट्रा पैक्स में अवेलेबल होता है, तो उसे पाइनएप्पल जूस की मिठास का मज़ा तो खैर ज़रूर आएगा, लेकिन उसके साथ ही साथ उसके blood glucose में एक खतरनाक जंप भी आएगा। और यही हाल आलू का भी है, जो हर किचन में होता है। अब हमारे देश में अक्सर आलू को, पोटेटोज को मोटापे से एसोसिएट किया जाता है और लोगों को लगता है कि यदि वे आलू खाएंगे तो उनका उनका वजन बढ़ जाएगा, लेकिन दरअसल बुराई आलू में नहीं है, नेचुरल आलू में तो नहीं है, बुराई है हमारे आलू प्रोसेस करने के तरीकों में। आलू में भी फाइबर होता है, थोड़ा कम होता है, लेकिन आलू का फाइबर उसके छिलके में होता है, उसकी स्किन में होता है। लेकिन हम में से अधिकतर लोग उस छिलके को छील कर फेंक देते हैं। और इसी तरह से कमर्शियल फूड मैन्युफैक्चरर्स जब उस आलू को लेकर उसकी पोटैटो चिप्स बनाते हैं, फ्रेंच फ्राइज बनाते हैं, तो वे भी उस छिलके को निकाल कर डिस्कार्ड कर देते हैं, फेंक देते हैं और उस स्किन को अलग कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं। और उसके बाद उसे सस्ते से सस्ते तेल में हाई टेम्परेचर पर फ्राई करके आपको आपको पोटैटो चिप्स के या फ्रेंच फ्राइज के रूप में सर्व कर देते हैं। और तब उस हालत में उस तरह की पोटैटो चिप्स खाने से <clears throat> या फ्रेंच फ्राइज खाने से आपको न सिर्फ blood glucose की एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा मार सहनी पड़ती है, बल्कि ट्रांसफैट्स के खतरे भी फेस करने पड़ते हैं। और इसके साथ ही साथ बेहिसाब नमक और अन्य प्रिजर्वेटिव्स का बोझ भी सहना पड़ता है। तो इसीलिए कोई भी वो व्यक्ति जो जो टाइप टू डायबिटीज़ को अवॉइड करना चाहता है या रिवर्स करना चाहता है या कार्डियोवैस्कुलर प्रॉब्लम से या हार्ट प्रॉब्लम से बचना चाहता है या किडनी इश्यूज को और लिवर सिरोसिस जैसी खतरनाक बीमारियों को अवॉइड करना चाहता है, तो उसके लिए उसे medical books, scientific research reports और न्यूट्रिशनल गाइड्स पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। पढ़ेगा तो कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत है सिंपली एक फार्मूला अपनाने की, और वो ये कि वो जो भी खाए वो होल फूड्स हो, नेचुरल फूड्स हो, अनप्रोसेस्ड फूड प्रोडक्ट्स हों या लीस्ट प्रोसेस्ड फूड प्रोडक्ट्स हों। याद रखने लायक फार्मूला है, eat whole foods, eat natural foods, nourish your body which elevate your moods.